हेलो एवरीवन तोडे बी आर गूइंग तो डिस्कूर्स निव फस्स फाइलम ऑफ एनिमल गिंडम दाट इस पॉरिफेरा पॉरिफेरा में आने वाले जो ऑनिप्स रहेंगे वह ऐसे ऑनिप्स जिनमें होल बॉड़ी पे पोर्स प्रजेंट होंगे पोर मिलेंगे इनकी होल मिलेंगे ताइस माइन ओपनिंग सोंगी जिसके तुरू वाटर मूब करेगा और वाटर के साथ साथ जो अधर मटियर से फूट है वही मूब करेगा और गैस एक्षेंग भी इसके तुरू पॉस्टिबल होंगी तो यह जो मेली हमारे पोरिफेरा दे आर मेली एक्वेटिक Onnipelaat neem is agatic 언제 को ostrichik a wargs for the distance Karna start apart again because they do not have more characteristic than the other chaos so first of all we are talking about some of the basis that we discussed in the previous uploads first we have given here the body or designation though in the previous but we already know that four different kinds of body organization are there that is several table tissue level organ seal level and organ level and organ system level तो we are going to discuss here first phyla in which we have given that cellular level of organization means whole body is organized with the help of cell these are the different kinds of cells which are arranged and form the peripheral bodies तो इस तरह और्नाइस है एईच अभरी यहां पर independent है दे दो नोट डिपेंड और अदर अन दो अल्ड लाई प्रोसेस परफाउं बाइद अंसल यह दूसरी सेल पर डिबेंड नहीं रहेंगे अपनी सेल की लाई प्रोसेस परफाउं करने के लिए यह अउसके सासथ इन एरियास की बात करें यहां पर माइन अर इन्ठी आप वार यह दो नेक्स बात करें आद था यह आपर कुटेशन अव यह तो सिक्षित हिसकित की संवम परिफिर यह फिर उसमेटर इन आपक है इन लाई परिफिर इन दो आपक है लाई लाई ओस्ट्रॉ सिंस्पहर आपक हैं परिफिर असल दिला रहिए तो दे आर दा यूनिसल इस इन इन इस लिए जो है इने जम लेयर की जरूवती नहीं होती इसलिए यहां में कोई भी जम लेयर नहीं मिलती ना डिपलोब्लास्टिक ना टिपलोब्लास्टिक So Porifera is the first member of the animal kingdom who have no germ layer, clear? Now we will move for the next point which is given as habitat. Habitat in Kazuhu are mainly marine habitat that they do not found in the fresh water. They do not found in the fresh water, they are found in the marine habitat that means salty water. How the transportation occur in the body? The transportation occur in their body with the help of water. The transportation happens in their body, it happens in its weather, though it happens in their canadies. This is food, is a microscopic food, या बहुत marine particles, phytoplankton, He Tube plankton, उसकेथरों यहां अपने nourishment करते हैं. उसके साथ साथ, जो water we enter यहां कर रहा है, उसमें जो dissolved oxygen और उसको utilize करेंगे, और जो oxygen यूट्लाइज हो चुकी है और कारबन से प्रडूस हुआ है पस कारबन ना एक साथ डिफूजन के थ्रूँ ये उसी वाटर में डिस्ट कर देंगे तो वाटर के थ्रूँ ये जो है फूड भी केदर कर रहे हैं और गैसिक शिंग कर रहे हैं उसके साथ से सेल वेस्ट सेल वेस्ट वह भी वाटर में डिस्ट करते रहें तो वाटर से बड़ा रोल प्ले करता है इनकी बॉड़ी में और वाटर में बोलते हैं वाटर वेस्ट को सिस्टम यहां में मिलता है यह आगे भी हमें एकांट ड्रमाटा में भी वाटर वेस्ट को सिस्टम मिलेगा बट व बात करें कि डाजिशन इन्ट्रा सल्ड रोगा डाजिशन जो यहां पर क्या है इंट्रास लोगा दैट मीस इच अबरी सेल डिपेंड और इसल जितनी सेल से वह अपने उपर डिपेंड करेंगी इसके लिए डाजिशन के लिए कि हम नेस्ट बात करिंगे स्कलिटन कैसे हो पहल गात करहतो इस स्कक्राह़ीक पहलवेंगे स्पग्र मिलेगा तो किक इस थिए लें एक हं और हेलमार हो इंड ह्ट इट आत्र आप नहीं तक ब्रेट ए भीडून को डूर ओ它 त्रह नीहीं कर चुर्टरैलेटर्स भी सिख़्र कर से नाजेए रक'mध नूस्टसित्ट्स शेले जए नहींतितर और पेस्ट्ट वह लुह सिबस्तितर सें प्रचेना ड्रिक मेरगा है एक ही इंडिवीज़ुट गेंदर मेल और और फीमेल और प्रेज़ुट होगा और यह क्या होगा हमारे हर्म फॉटाइट हो गया यह बात होगी अब हाव दो टेरे रिप्रोडूज आशक्ष वली आशक्ष द्याट मिस्ट असिंगल इंडिवेज्ड वर रिप्रोडूज और single individual give its own generation without involvement another individual किसी दूसरे individual की involvement के बीना ये खुदी जो है ये next generation देना start कर देंगे कैसे with the help of fragmentation इससे fragmentation को utilize करके क्या करेंगे ये अपनी new generation देना start कर देंगे जिसे बात करें यहाँ पर हम कैसे fragmentation से तो हम जिसे बात करें यहाँ पर की एक यह हमारा sponge हो गया sponge का यह portion ब्रेक ब्रेक होने के बाद जो ब्रोक पर्शन ब्रोक एरिया है वह यहाँ पर आएगा यहाँ पर यह जो है यह decomposed नहीं होगा यह again grow करना start कर जाएगा clear तो इस तरह जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा fragmentation हो जाएगा fragmentation के तुरू जो है यह इसके मिलेंगे एक ही स्पीस के दो डिफ्रेंट इंडिवुजर मिलेंगे मिलने के बाद जो है वह नेक्स जनरेशन देंगे वह हमारा क्या है सेक्सर पॉसट न और वहां पर सेक्सर क्या होगा जब दो अंदर फर्टलाइजन यह थेक इस पर मऌ और एक मीट करेंगे यह बोड़ी के बाहर करेंगे तो Cheese of prolifera, we found that the egg egg and sperm, both are fused inside the body. So here we observe internal fertilization. Clear? अब fertilization हो गया, jay got form होगा, jay got के बाद हमारा क्या वार्वार्व होगा? अम्डरीयो फामोगा, jay got के बाद क्या वार्वार्वा होगा? एंपरियो के δेबलोप्मेंट कैसे होगी हमने पढ़ा था इस ऑफ एक घडिडि lep होगा एडर से मॉर्फोलोजिकली डिसिमिलर होगा और कैन एवल टू फीड हिमसेल अपने आप ही जो है जो है फीड भी कर लेगा इसलिए यहां पर क्या हमें देखने मिलता है इंडारेट डवलमेंट तो पोरिफेरा जो है उनमें बॉडी और एक्षिन की बात करें सेलर यह दिए और सेकूस्च सेपरेट निया हरमा पोटाइट नहीं है और सेक्सूल फ्रेगमेंटेशन के तरू पर पाप होगा और सेक्शुल परपावूँ जो पर्फावगा वाइद प्रूजन आपकेमिट और फर्टैशन का होगी इंटरल इंटर्लमेंट होगी डेप्लेमे और देट विल भी डिसकसर अब्री ताइम इन दे केस अ परिफिरा यहां पे हमें दिखाई पड़ेगा यहां पर कुलम यहां पर क्या है ऑपर कुलम प्रेजेंट है क्लियर सेम यहां पर हमें डर्मल ऑस्टिया मिल रहें ऐसे ऑस्टिया जो है सिर्फ यहां शो कर रहें लेकिन ऐसे हमारे ऑस्टिया जो है बहुत सारे ऑस्टिया मिल जाएंगे हमें यहां यहां पर मिल जाएगा ऑस्टिया यहां मिल जाएगा यहां मिल जाएगा इस तरह के बाद के करेगा जितना ही माधिरोस के अंदर प्रेजैंट था फूरड प्रेंट था गैश climate लो सारी यहां पर एकस्चेंज होगी एक से होने के बाद क्या होगा एक उपर साइड अपसाइट ओपनिंग प्रजेंड होगी जहां से बाहर आएगा तो ओस्टिया वो ओपनिंग हो गई जिसके तुरू वाटर इंटर करता है और और ओस्कुलम वो एरिया हो गया जहां से जो है यह बाहर आएगा क्या वाटर बाहर आएगा आप्टर प्रफॉर्मिंग अउप अल्ड़ प्रोसेस जैसे एक्षेंज आफ वाटर हो गया यह एक्सक्रीटी प्रडेक्ट है उसको इंटेक कर लेगा और जो फूट असके में प्रजेंट पूट पार्टिकल प्रजेंट था वो इनको सप्लाई कर देया किसको वारिफेर असको अब नेक्स्टम बात करें किस की जो एक्सामपल से यहां पर है यहां पर हमारे पास फ्रेश वाटर इस फंच दूसरा बात सप्रेंज है और स्पन्ज को मेन यूज आपने यह ऑख हो कि हमारे ब्यूटि प्रड़िक्ट है उनको हमें बॉड़ी पे लगाने के लिए उस करते हैं स्पंज उसकरते हैं दू जिसे glass pen हो गया, car का window का glass pen हो गया, उनको clean करने के लिए हम जो sponge करते हैं, वो सारे हमारे क्या है, euro sponge ही है, clear, तो यहां पर यह complete हो गया हमारा, clear, तो इसके साथ ही हमारा यह पौरिफेरा का segment complete हो गया, next जो हमारा file हम है, वो sealant data है, next upload जो हमारा होगा, इसका कहना है, upload होगा, वो sealant data का, और वो हमारा किया होगा, second file हम होगा, so we will conclude here,